नमस्कार मेरी यूट्यूब चैनल कोरग्यान में स्वागत है आपका आज हम बात करेंगे जो सबसे बड़े स्कीम है सिनियर सिटीजन स्कीम के बारे में बात करेंगे वो टॉपिक इसलिए इंपोर्टेंट बना गया है फिरेंड की मैंने इसी हमारे कुछ सब्सक्राइबर है हैं जो मैंने कुछ योजना जो गॉल्मmat का जर्ण है मुसके उपर मेंने बात किया था तो उनका करना था कि और कभी जो जीडिवर स्वाड़ां कि अ Baron हैं उनको एक इने में डोको अपनी दिसक्राइब दिस्कुस्पर आज मैं बात करने वाला हूं कि जो पोस्ट आुपिस स्कीम से के तहट आपको 1000 रुपय में एकाउंट खुला जा सकता है यह सबसे मिनमम में माउंट है कि 1000 रुपय में आपके एकाउंट भी खुल जाएगा और यह इस स्कीम से ज्यादा से ज्यादा तीस लाकड़ पर तक आप निवेश कर सकते हैं तो जैसे कि कोई रिटायर करके आते हैं कोई रिटायर्मेंट के बाद आते हैं और उम्रून की हो जाती पचास साल से उपर तक कम है तो उनके लिए बहुत ही है यह बहतरीन स्कीम से हैं गोका जो कर सकते हैं यह कड़ना क्या है कि यहाँ आप आज मिलता रहा है कि यहां पर देश के जो सबसे बड़े बैंक है इस बीए की बात करें तो जहां पर यहां पर एक तरह से यह बहतरीन प्लान है आप पैसा जमा कर सकते हैं बैसे निए सबसे बड़िया निया कोसे सब्सक्राइब biased जो सबसेे के लिए सकते बात करदें इस इनेति हैं चीटीतिज इनगढ़ी स्कीम्स सीव्यार निवेश करने के गरनटी रिटरみたい है आपको यहां पे पैसा वह आपको मिलेगा ही मिलेगा तो जो S C SSS schemes है यह आपको लेना है इस इस के पूरी बात पर पूरी दीटेल में बताँ हमागा आपको कैसे करना है तहां से लेना है आपको यह तो भारा सरकार द्वारा गरंटी प्राप्त है यह वरिष्ट नागड़ी के लिए जो सबसे सुरच्छित विश्वस्वसनिय निविसक्त विकलकों में से एक ही है मैंने आपको बताया था कि आप बैंक में इंवेस्टमेंट करो कहीं आप यहां पर इंवेस्टमेंट करो उससे जादा आपको यहां पर मिलने वाला अपका तो आप यह दीज में बात करें ब्याजदर की तो ब्याजदर भी यहां पर 8.2 है जो कि मैंने भी डिसकस भी किया था जो कि आप कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करते हैं विडी के रूप में सेविंग के रूप में किसी भी बैंक में तो उसके फिक्स डिपोजिक मतलब आपने एक लाख रुप आपके पास है और आप बैं सकते हैं लेकिन यह जो स्कीम से इसमें आपको 8-9,000 का आराम से मिल सकता है यह चेंजेज भी होते रहते हैं मतलब यह कम नहीं होता है बेसिकली ज्यादा ही है पहले सेवन पैंट कुछ थे अभी 8.2 है तो इस तरह से बढ़ता है अभी तो यह टेक्स लाब में यह इसका जो house office है वहाँ पे जाकर कि आपको यह schemes के लिए investment करना है बोलना है कि आपको जो सिटेजन से से भी स्टेजन से भी जो हैसी समय डबल यह से तो इसको एकांट खूलने के लिए अब करना हर तीन मैने में ब्याज्ज भुक्तान का हर तीन मैने में किया जाता है तो जैसे कि आपक चले लगवग 8000 रुपया है तो 8000 की हर तीन मेने में तो चार डिविजन करें तो हर महीं ने आपको 2000 रुपया मिलता रहेगा एक लाक रुपय पर यहां पर यह भी है जो निवेश को अब दी को भुकतान को सुरस्चित जो सुनिश्चित करता है आपका तो प्रतेक ब्याज है जब रहे हैं जुलाई अक्टूबर जनवरी के पहले दिन जमा किया जाएगा आपको तो आपको मिल जागा यह मांट यह भी तरस से सही है यदि आपके पास यह पांच लाग है तो पांच लाग जबाग करते हैं तो आपको लगवग एक लाग में लगवग आपका 2000 रु तो आपको बेंक एकाउंट में ही है उसके अलावा आपको जो उस पर व्याजदर है वह आपको हर तीन महने पर मिलता रहेगा तो यह बहुत ही बढ़िया स्कीम है इसके लिए कि सेनियर सिटिजन है उनको एक तो है यह मान कि चलो पेंसल मिल रहा है तो वह तो मिलेगा ही प आपको हर महीने 10-15 जार रुपे यह थी पांच लाग रुपे भी है तो दस रुपे मिनमुम आपको मिली रहे महीने में आपके बेसिक नीड का जो बेसिक घर्चें वह आपको पूरा हो सकता है इससे तो उससे जादा है तो आप और भी कर सकते हैं और इसके इनुसार मैंने ट्रचाय कहाने के प्लीटु करने को पर विस्थία रुपे मिलते में कितना पैसा निवेश करने पर 5 यदि यह दिए को पंधर और ञुंग तर दर्वें मिलते हैंंदो पांच लाग करते हैं तो शांत लग 10 10 लग करते हद बबस्त मुपन है तो यह क्या ह rib करना क्या है कि अब देख सकते हैं जीतना जाद है मॉट यह अब देख सकते हैं ती हलां तो पंता इसा लगवाँ पांसल में 15 सब्सक्राइब करें यह बहुत अच्छा स्कीम से अब बात करते हैं जो सिनियर सिटीजन से विंग स्कीम से वो वरिष्ट नागरी को लेकिए अच्छा तो है इसका लाफ तो आप उठाई सकते हैं जो दर है व्याजदर है आपको एट पॉइंट्टू फाइन से दो हजार ते तो फिर से बढ़वा सकते हैं इससे इन साल के लिए वाट साल के लिए कर सकते हैं कि निद्टम निवेश जो है आपका आप एक हजार उपय भी कर सकते हैं महिने कया सरी साल का तो एक अझेरल पीर शौल 1966 व्यांवेस्ट कर सकते हैं अधिक्तम रास है जो तीस लाखill Radha deja से मुकाबले में बहुत बढ़िया है यह से बढ़िया है कि आपको यहां इन्वेस्ट करें इसमें कर सकते हैं मैचुरीटी से पहले पैसे निकालने पर जुर्माना से यह सबसे इंपोर्टेंट है कि इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं जो बेसिकली रखा जाता है कभी आप देंगे रिटायर जो करते हैं या को प्राइबट जो के बाद लगवग आप यह पचा साल तक करने के बाद यह करते हैं तो लगव यह साठ साल कि रखा गया जो वी आएस ले लितने हैं कि मतब जो है कि जो से पहले जोड़ देते हैं सरकारी में देखा जाता है कि पचास से अधिक और साट वर्ट से कम आयू जो है वह उनके लिए रखा गया है जो की रच्छा करने है जो डिफेंस में है वह बसरते की रिटार्मेंट लाप राप्त करने के तीन दिनों के भीतर मतर्व जैसे रिटार करते हैं और तीन दिन के भीतर उनको यह लेना है प्ल कि निए मं हूं यह पुरह राज सरकार और सरकार सबी जगया करमचारी पति पतनी किसी के इसहाइता यह ं जो पत्थी पत हिए जो वित्दै बाद करնे के दितें हैं जिनकी ड्यूटी के से दौरान मिर्त्य हो गई है बसरते मिर्त्य करमचारी के पचास बड़ से उससे देखो बस तो यह है अब बात करें से स्टिजन से मिंग स्किम्स के बार अधार पैंकर आनेवार है यह तो हर जगा होता है कि आपको यहां वितमंद्रा लेकरने सार जो पोस्ट ऑफिस स्किम या एकाउंट खूलने के लिए आपको अपना अधार और पैंड कर देना आनेवार है इसके आपस जो आपके पास वह धार काड ही जो है नहीं है यदि तो आपका एकाउंट खूलने के लिए इन्रॉल्मेंट का प्रूफ या को एक और मतलब का अईडी होनी जरूरी है और एकाउंट खुलने के लिए तारीक से 6 मैने के अंदर अधार पोस्ट ऑफिस से जमा करना होगा मतब यह आपको यदि एकाउंट खुल जाता तो 6 मैने तक आप उसको अधार बनवा करके जमा कर सकते हैं नीचे जो दी गई है जरगड़ दो मैने के अफ़िक के अंदर भी जो भी हो पहले वो पैंट कर आप जमा कर सकते हैं पोस्ट ऑफिस अकाउंट से यहां जमा करना पड़ेगा जमा कर सकते हैं अभी आपको मैने बताया था कि जमा करने के लिए जो है वह आपका लगबग एक मिनमम है वह आप यहां पर एक हजार कर सकते हैं और अधिकतन हमारे पंदर लाक या रिटार्मेंट के प्रप्राप्ति जो भी है कम से कम यह होनी चाहिए मिनमम सीनियर्ट सिटिजन स्कीम से वह आप यहां पर एकाउंट खोलने की तारीक पांच साल के बाद वरिष्ट नागरी जो मैचुरिटी है वह आपको कर निकाल सकते हलाक कि यह अपको लगता है कि फिर से तीन साल बढ़ आ सकते तो इसमें बढ़वा सकते हैं क्ट writers post Office में अपको यहां कि देशके किसी भी बैंक या पोस्ट あफिस में जाकर के आप इस एकाउट को खुल वा सकते हैं सेटिशन सेविंग स्कीम जो है एकाउट पोस्ट आफिस में खोले यह बहुत ही इंपोर्टेट मैं आपको टब्यू बता रहा हूं कि जो भी योजना है फ्रेंड मैं बारबार धियां बताता हूं इसको कि अच्छे से योजना जो है वो पोस्ट आफिस में ही चलता रहता है तो आप एक एक अकाउंट तो जरूर अपने पोस्ट आफिस में जर करते हैं तो वहाँ पर जमाब जो है सीध्यष बेकशना करती से बात कर सकते हैं कि वह आपकी सारी समिट करेंगे फञांगी से फ्रोंटि फॉरण इंट and चाने से लिए वी बात कर सकते हैं तो कुछ ए दिया ऌतरिकी आप यह इकाउंट खोल सकते हैं ओपन जो यहां पर देखे कोपरेशन बैंक भी दिया गया यूको बैंक बैंक इलहाबाद विजया आइड़ी आंद्रा स्टेट बैंक ओफ इंडिया को भी रखा गया इसमें तो इसमें आप ये एकाउंट खुलवा सकते हैं स्टेटेजन स्कीम्स जो है मेर्चर होने से पहले पैसे निकालने का नियम यदि मान के चलो आपको 5% जमा जो 5 साल के लिए जमा करते हैं यह उससे पहले निकालना है तो आपको यह तारिक से 2 साल पूरा होने से पहले यह आप बंद करवाना चाहते हैं तो 1.5 जो परसेंट है और आप बंद करना चाहते हैं तो आपको कोई भी व्याज नहीं मिलने वला है कोई भी एकाउंट पर आपको व्याज नहीं मिला बढ़ेगा और एकाउंट जमाराशी से व्याज रकम वसुल कर ली जाएगे फिर एकाउंट खोलने से के 2-5 साल के बीच में योजना से बाहर न देना पड़ेगा कि ध्यांदे की अकाउंट खोलने की तारीख से एक साल के मतलब जो बाद है काउंट बंद करने पर कोई भी जुर्माना नहीं लगता है यहां पर आपको बात करें कि जो यह जो एकाउंट फोल्डर के मेर्टू हो जाने पर यह भी बहुत इंपर्टेंट होती है यह कोई इंसिडेंट होता है तो उसमें क्या सरकार ने क्या क्रेटरिया बना रखा इसमें की मैचुरीटी होने इस पर एकाउंट के में जो एकाउंट होल्डर उनकी मिलतू हो जाते तो एकाउंट बंद कर दिया जाता है और सभी जो में इंकम कानूनी वरिष्ट न जरूरत परती उसमें तो आपको डेट स्रेटिफिकेट यदि ऐसा होता है इंसेडेंट तो आपके पास होना जरूरी है तभी एक हांट बंद हो पाएंगे जो ब्याज दर है एट पॉइंट टू पर सेंटर वो तो आपको मिले वला है एवडि में अधर होना ने कंपरीजन मे पर करें तो प्र स्थी करते हैं के बात्ति निकालर ने के बाद कभी वह सब्सकानी के सासित लगाइब, सब्सक्राइब करते हैं तो और यह बहुत ही बहतरीन है तो सब्सक्राइब के लिए उनके लिए वीडियो है कि आपका यह कोई इन्वेश्टमेंट प्लान सोच रहे हैं तो यह प्लान आप जो है यूज जो आप ले सकते हैं ताकि आपके लिए बहुत ही बेनिफिट हो फ्यूचर्स में आपके यह जो इमांट है जो दीख रहे हैं स्क् प्लान योजना है तो यह प्लान है गौर्णमेंट सेक्टर में इंवेस्टमेंट के नजरिया से तो आप उस पर एक वीडियो बनाए तो मुझे यह लगा कि यह बहुत ही बढ़िया है बहुत सारे मैंने दो तीन देखे थे उससे पर यह मुझे यह लगा इस पर इसलिए मै के लिए आपका धन्यवाद